सबसे पहले गूगल में स्कूल स्कॉलरशिप का वेबसाइट टाइप करेंगे और सर्च करेंगे। जैसे ही सर्च करेंगे तो उसके लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। लॉगिन पेज पे यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड दिए। सबसे पहले यूज़र आईडी डालते हैं, फिर पासवर्ड डालेंगे और पासवर्ड के बाद इसमें कैप्चा कोड डालेंगे, क्योंकि कैप्चा कोड के बिना आगे प्रोसेस नहीं होता है। तो इसके बाद लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। इसमें पंजीयन 2020-21 में नवीन विद्यार्थियों का पंजीयन। उसके बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें आपको वर्तमान कक्षा में सेलेक्ट करना है, तो मैंने छठवीं चूज़ किया। फिर उसका प्रवेश क्रमांक जो भी होगा आपके छात्र का प्रवेश क्रमांक डालिएगा। इसके पश्चात ग्यारहवीं बारहवीं वाला हाई स्कूल के लिए है। इसके बाद विद्यार्थी का नाम भरना है, उसके पिताजी का नाम भरना है और उसके माताजी का भी नाम इसमें भरना है, ये आवश्यक है। और उसके बाद क्या पालक का स्वच्छ धंधा व्यवसायी है, अगर हाँ है तो हाँ, नहीं है तो नहीं। मेरे केस में नहीं है तो नहीं डाल दिया। और उसके बाद विद्यार्थी का आधार नंबर, आधार नंबर सावधानीपूर्वक भरेंगे। आधार संख्या के बाद विद्यार्थी का नाम आधार कार्ड में जो दिया है वही नाम इस कॉलम में भरना है। इसके बाद लिंग में आ जाइए, इसमें बालक बालिका है जो भी आपके केस में है, जैसे मेरे केस में फीमेल है तो फीमेल, और जाति वर्ग में S C, S T, O B C, तो मैं ओ बी सी डाल देता हूँ। और इसके बाद जन्म दिनांक, इसमें छात्र का जन्मतिथि आएगा। जन्मतिथि डालने के बाद छात्र का मोबाइल नंबर डालना है या उसके पालक का हो सकता है। उसके बाद बैंक की जानकारी आ जाता है। इसमें सबसे पहले बैंक का नाम डालना है, जो भी बैंक होगा, तो मेरे केस में छत्तीसगढ़ ग्रामीण बैंक है, मैं वो डाल देता हूँ। फिर उसके बाद नीचे शाखा का नाम है, तो जो भी शाखा होगा आप उसको डालिए। शाखा डालने के बाद इसमें ऑटोमेटिक उसका I F C code आ जाएगा, तो उसको भरने की ज़रूरत नहीं है। फिर आता है खाता क्रमांक, ये सावधानी से भरिएगा, इसमें छात्र का खाता संख्या एकदम सही होना चाहिए। इसके बाद क्या विद्यार्थी के नाम पर है खाता, तो हाँ है तो हाँ, नहीं है तो नहीं। मेरे केस में हाँ है तो मैं हाँ डाल दिया हूँ। आपके केस में नो है तो नो भी डाल सकते हैं, क्योंकि पालक का भी आ सकता है, इसमें माता पिता का आप डाल सकते हैं। इस प्रकार जो हो आपके केस में उसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद क्या अभिभावक के पास 10 एकड़ से ज़्यादा ज़मीन है, तो हाँ है तो हाँ, नहीं है तो नहीं। मेरे केस में नहीं है। फिर क्या अभिभावक आयकर दाता है, नहीं तो नो का ऑप्शन चूज करना है। फिर उसके बाद ये दो कॉलम जो है ऑटोमेटिक डार्क है, तो उसको भरने की ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार आपका फॉर्मेट पूरा भरा गया है। इसके बाद आप सेव पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सेव में क्लिक करेंगे तो ये आपका डाटा सेव हो जाएगा और छात्रवृत्ति पोर्टल पे ये आ जाएगा।